नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं DskTalks. अगर आपको पता है तो अच्छी बात है, लेकिन नहीं पता तो आपको एक बात बताना चाहूँगा कि कीकू शारदा और दिव्येंदु की पिक्चर थी 2016 की। पिक्चर का नाम है 2016 द एंड। उस पिक्चर में एक बहुत ही फनी सीन है जहां पर पाँच सौ रुपये से तेरह सौ रुपये बना लेता है कीकू शारदा और एक डायलॉग बोलता है कि लालची लोगों के शहर में ठग कभी भूखे नहीं मर सकते, लालची लोगों के रहते हुए ठग कभी भूखा नहीं मर सकता। और ये चीज़ अगर आपको रियल वर्ल्ड में देखनी है तो आप dream 11 को देख लीजिए। वहां पर करोड़ों लोग रोज टीम बनाते हैं, फोर्टी नाइन रुपीज़ दे करके, सौ रुपये दे करके, पाँच सौ रुपये दे करके, इस उम्मीद में कि इस फोर्टी नाइन, इस हंड्रेड, इस पाँच सौ के बदले में शायद वो पचास लाख जीत जाएं, एक करोड़ जीत जाएं, दो करोड़ जीत जाएं। और इन चीज़ों को कैसे हमारे क्रिकेटर्स और सेलिब्रिटीज़ प्रमोट करते हैं ये सब तो आप देख ही रहे हैं। अच्छा, इससे पहले कि मैं dream 11 की पूरी पोल पट्टी खोलूं आपके सामने फैक्ट के साथ, सबूतों के साथ, उसके पहले हमारे जो मी लॉर्ड या फिर वो तमाम लोग जो कि dream 11 को एक लक बेस्ड नहीं, एक स्किल बेस्ड गेम मानते हैं, या फिर उन्हें लगता है जैसे कि मिलॉर्ड को खुद लगता था और मिलॉर्ड ने वर्डिक्ट भी दिया कि dream 11 कोई जुआ सट्टा नहीं है भैया, ये तो ऑब्जर्वेशन, नॉलेज और स्किल्स, आप क्रिकेट के बारे में कितने ज्ञानी हैं, आपका नॉलेज कितना है, इन सारी चीज़ों का निचोड़ आपको dream 11 में करोड़ों रुपए जिता सकता है। ये बोल करके ग्रीन सिग्नल दे दिया dream 11 को मिलॉर्ड ने। I really wish कि अपना वर्डिक्ट या अपना फैसला सुनाने से पहले मिलॉर्ड ने खुद dream 11 को ऑब्जर्व किया होता, एक हफ्ते तक टीम बना करके देखी होती, खेला होता, तो शायद मिलॉर्ड को पता चल जाता कि dream 11 या फिर जितनी भी FANTASY APP हैं वो स्किल बेस्ड नहीं, वो प्योरली लक बेस्ड है। और जहां पर लक आ जाता है फिर वो चीज़ एक जुआ बन जाती है। जैसे आप कसिनो में जाते हैं और जो गिर्री वाला जो खेल रहता है, जहां पर कुछ लोग बोलते हैं कि ये बॉल नंबर नौ पर आनी चाहिए, वो नौ के बजाय आठ पर या सात पर चली जाती है। तो जैसे कि आपने कसिनो में देखा होगा या फिर बड़ी बड़ी पार्टीज में लोग ताश के पत्ते लेकर के बैठ जाते हैं, जुआ सट्टा, वही चीज़ dream 11 में भी है, लेकिन इसे स्किल बेस्ड गेम का नाम दे दिया गया है, जबकि यहाँ स्किल नहीं, पूरी तरह से लक मैटर करता है। और ये कैसे करता है मैं आपके सामने कुछ एग्जाम्पल रखता हूँ, बड़े ही सिंपल एग्जाम्पल है। आपके पास एक ताला है और साथ में सौ चाबियां हैं। आप कितने ही स्किलफुल क्यों ना हो, आप चाबियां देखकर तो नहीं बता पाएंगे कि इस ताले की कौन सी चाबी है। जैसे कि आपने खतरों के खिलाड़ी में देखा होगा, कई सारे स्टंट होते हैं, एक ताला रहता है और साथ में पाँच छः चाबियां रहती हैं। आपने देखा कि खिलाड़ी कैसे स्ट्रगल करते हैं। एंड अगर आपने मेरे आईपीएल के रिव्यूज़ देखे हैं तो मैंने हर रिव्यू में dream 11 कैसे आईपीएल और क्रिकेट को इन्फ्लुएंस कर रहा है इसके बारे में एक नहीं कई एग्जांपल आपके सामने रखे हैं। dream 11 और इससे संबंधित जितनी ऐप्स हैं उन्हें समझने के लिए, उन्हें डिकोड करने के लिए मैंने खुद ने ये ऐप्स डाउनलोड करी और पिछले एक डेढ़ महीने से मैंने इन सारी ऐप्स पर टीम भी बनाई है, खेल कर भी देखा है। इनफैक्ट अगर मैं आपसे कल की बात करूं, कल M I versus L S G का मुकाबला था और डोमिनिक ने मुझसे टीम मांगी तो मैंने कहा कि तू अच्छे अच्छे खिलाड़ियों को रखना लेकिन स्काई को मत रखना। उसने कहा पागल है क्या यार दीपक, स्काई पिछले मैच में सेंचुरी बना करके आ रहा है। मैंने कहा इसीलिए मत रखना।
ऑल्दो स्टार्ट में डोमिनिक ने शायद मेरी बात को इग्नोर करा होगा, शायद किसी टीम में स्काई को रखा भी होगा, लेकिन मैच खत्म होने के बाद वो मुझे कॉल करता, बोलता हाँ यार तेरे को कैसे पता चला स्काई नहीं चलेगा? मैंने कहा कि भाई एक पैटर्न है और ये पैटर्न आपने भी देखा होगा। एक मैच पहले जब जीटी और ये एमआई का मैच था जिसमें कि स्काई ने सेंचुरी मारी थी, उसके बाद ये अगला मैच था स्काई का जिसमें वो फ्लॉप हो गया। लेकिन जीटी वर्सेस एमआई वाले मैच में शुभमन गिल फ्लॉप हुआ था, लेकिन शुभमन गिल अगले ही मैच में सेंचुरी मार देता है। ऐसा ही नहीं, यशस्वी जायसवाल जो कि केकेआर के अगेंस्ट 98 not out जाता है, लेकिन अगले ही मैच में आरसीबी के अगेंस्ट सुपर फ्लॉप हो जाता है। और कोई आश्चर्य की बात नहीं अगर आज रात का मुकाबला जो कि धर्मशाला में खेला जाने वाला है पंजाब वर्सेस डीसी के बीच में, और डीसी और पंजाब के बीच में भी दो तीन दिन पहले एक और मुकाबला हुआ दिल्ली में ही, जहां पर प्रभ सिमरन ने सेंचुरी मारी थी। और कोई आश्चर्य की बात नहीं है अगर आज रात को प्रभ सिमरन फ्लॉप हो जाए। होता क्या है ना ड्रीम इलेवन में कि वो खिलाड़ी जो एकदम से अच्छा परफॉर्मेंस दे देते हैं उनका सिलेक्शन परसेंटेज बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है। ऐसे में आपने खुद ने देखा होगा दिल्ली वर्सेस पंजाब वाले मुकाबले में बड़े-बड़े खिलाड़ी कुछ नहीं कर पाए, प्रभ सिमरन जिसको कि बहुत कम लोगों ने सेलेक्ट किया होगा वो सेंचुरी मार करके चला जाता है। कल रात के मैच में बहुत सारे लोगों ने इसको surya Kumar yadav को लिया होगा, लेकिन कल वो फ्लॉप हो जाता है। इनफैक्ट केकेआर वर्सेस आरआर का मैच जिसमें जायसवाल और चहल दोनों दमदार तरीके से परफॉर्म करते हैं, चहल तो चार विकेट लेता है, लेकिन अगले ही मैच में जाहिर तौर पर कई लोगों ने जायसवाल और चहल को कैप्टन बनाया होगा, लेकिन दोनों के दोनों बुरी तरह फ्लॉप हो जाते हैं। अब जायसवाल का और चहल का एक साथ फ्लॉप होना, इसे आप इत्तेफाक बोल सकते हैं, किस्मत बोल सकते हैं, लेकिन मैं इसे आईपीएल और ड्रीम इलेवन वालों की मिली भगत बोलता हूं, क्योंकि जाहिर तौर पर जायसवाल और चहल को हर किसी ने कैप्टन वाइस कैप्टन बनाया होगा, लेकिन ये दोनों फ्लॉप हो गए। और जीता कौन होगा? वो इंसान जिसने उस मैच में जो वाइन पार्नेल या फिर आरसीबी के खिलाड़ियों को पिक किया होगा। तो ये चीज़ें पर्दे के पीछे से कैसे कंट्रोल होती हैं, ये चीज़ समझने के लिए एक महीने से मैं ड्रीम इलेवन को इस्तेमाल कर रहा हूं। उसे मैंने ट्राई किया, हर तरीके से डिकोड करने की कोशिश करी, अच्छे से अच्छे मैंने प्लेयर पिक करे, एंड हर मैच के बाद मुझे एक न एक ऐसी टीम दिख जाती है जिसमें इत्तेफाक से वो सारे खिलाड़ी आ जाते हैं जो कि उस मैच की ड्रीम टीम में होना चाहिए। अब क्या है कि ड्रीम इलेवन पर एक बार टीम बन गई, मैच शुरू हो गया, फिर हम कोई चेंज नहीं कर सकते, लेकिन ड्रीम इलेवन वाले कभी भी चेंज कर सकते हैं। इनफैक्ट मैंने गूगल पर और सर्च करा तो ऐसे कई सारे मुझे पोस्ट देखने को मिल गए जहां पर किसी इंसान ने कमेंट करा या पोस्ट करा कि उसने ड्रीम इलेवन पर अच्छा अमाउंट जीता, लेकिन दो मिनट के बाद ही वो सारा अमाउंट उसके वॉलेट से गायब हो गया। इनफैक्ट आपके सामने जो मैं स्क्रीनशॉट शेयर कर रहा हूं ये ड्रीम इलेवन का ही है। वहां पर चैट सेक्शन में कई लोगों ने अपनी दुकानें खोल रखी हैं। ये लोग आपको बरगलाते हैं, मिसलीड करते हैं कि अगर आप नुकसान में हैं तो प्लीज़ आप इनसे अप्रोच करें। ये जो व्हाट्सएप नंबर आप देख रहे हैं, इस व्हाट्सएप नंबर पर आप भी मैसेज करें। यकीन मानिए डोमिनिक ने इस पर किया था। पहले वो बंदा बोलता कि पंद्रह सौ निन्यानवे रुपए फुल पैकेज, फिर वो लोग हैकिंग का पैसा मांगते हैं, फिर वो लोग गारंटी का पैसा मांगते हैं। मतलब वो इंसान जो कि ड्रीम इलेवन पर रातों रात करोड़पति बनना चाहता है, वो करोड़पति तो नहीं बन पाता, वो रोडपति ज़रूर बन जाता है ऐसे ठग, ऐसे लुटेरों की बातों में आकर। एंड सबसे ज़्यादा आयरनी की बात यह है कि ड्रीम इलेवन वाले खुद ऐसे लोगों को प्रमोट करते हैं, क्योंकि ड्रीम इलेवन ने अपना जो प्लेटफॉर्म है वो ऐसे लोगों को मुहैया करा रखा है। और एक महीने से ज़्यादा हो चुका है, मैंने काफ़ी अच्छे और काफ़ी बारीकी से देखा है ऐसे नाम या ऐसी टीम जो कि आपको शायद टॉप थाउजेंड में भी दिखाई नहीं देती हैं, सडनली मैच एंड होते से ही पता नहीं कहां से एक ऐसी टीम आ जाती है जो नंबर वन पर पहुंच जाती है। कहने का मतलब है कि चाहे वो ड्रीम इलेवन हो या फिर इसका प्रमोशन करने वाले सेलिब्रिटीज हों, क्रिकेटर्स हों, वो सब के सब ठग बन चुके हैं। उनका एक ही फंडा है कि अपना काम बनता, भाड़ में जाए जनता। क्योंकि देखो क्रिकेटर्स जो हैं उनको तो ऐड करने के पैसे मिल रहे हैं। आपके सामने एक एग्जाम्पल रखता हूं, आपने रश्मिका मंदाना का नाम सुना होगा, वो रियल लाइफ में प्योर वेजिटेरियन है, लेकिन वो नॉन वेज फूड का प्रमोशन करती है। तो यहीं पर आप देख लें कि चाहे वो रश्मिका मंदाना हो जो कि प्योर वेज है लेकिन नॉन वेज फूड बेचती है, आलिया भट्ट जो कि खुद अपनी पर्सनल लाइफ में शक्कर का इस्तेमाल नहीं करती है लेकिन वो cold drink, ice cream, chocolate सब बेचती फिरती है। उसी तरह ये क्रिकेटर्स और बीसीसीआई जो कि बैटिंग के अगेंस्ट हैं, करप्शन के अगेंस्ट हैं, मैच फिक्सिंग के अगेंस्ट हैं, कैसे वो ड्रीम इलेवन के हाथों बिक करके पब्लिक को मिसलीड कर रहे हैं। इनफैक्ट आमिर खान वगैरह सबको मिला लिया और सब खेलेंगे सब जीतेंगे। भाई वहाँ कोई नहीं खेलता, कोई नहीं जीतता, जीतते वहाँ पर वो लोग हैं जिनका कि ड्रीम इलेवन से गठबंधन है। और कैसे ये ड्रीम इलेवन या फिर इसके जो दलाल लोग हैं कैसे वो पब्लिक को लूट रहे हैं, जैसा कि मैंने आपके सामने ऑलरेडी एक स्क्रीनशॉट दिखाया ड्रीम इलेवन का। आप चाहें तो खुद उस नंबर पर व्हाट्सएप कीजिए, आप उस व्हाट्सएप नंबर पर खुद मैसेज कीजिए। यकीन मानिए आपके पास ऐसे ऐसे ऑफर्स आएंगे कि आपको दो करोड़ जिता देंगे, ये जिता देंगे, वो जिता देंगे, आप पंद्रह सौ दे दो, ये दे दो, वो दे दो। अल्टीमेटली वो लोग पब्लिक को लूट ही लेते हैं। और ड्रीम इलेवन आज के भारत का सबसे बड़ा लुटेरा है, सबसे बड़ा लीगल स्कैम चला रहा है ये ड्रीम इलेवन। आधुनिक भारत का सबसे बड़ा लीगल स्कैम या फिर लीगल FRAUD है ये ड्रीम इलेवन। लीगल इसलिए क्योंकि सुप्रीम कोर्ट से इसे ग्रीन सिग्नल मिल चुका है कि भैया वहाँ लक नहीं है, गैम्बलिंग नहीं है, ये तो स्किल है। अरे भाई साहब, हमने स्किलफुली स्किल वाले प्लेयर पिक कर लिए, क्या गारंटी है कि वो खिलाड़ी चल ही जाएंगे? जैसे कि कल सूर्या, उससे ज़्यादा स्किलफुल प्लेयर कौन होगा, लेकिन वो फ्लॉप हो गया। एक दिन पहले चेन्नई वर्सेस केकेआर का मैच, जहां पर सेकेंड इनिंग में Jaddu the skillful number one allrounder, एक भी विकेट नहीं मिला उसको। उसी दिन दोपहर में आरसीबी वर्सेस आरआर का मुकाबला, जिसमें कि यशस्वी जायसवाल और यूजी चहल जबरदस्त स्किलफुल प्लेयर, लेकिन दोनों फ्लॉप हो गए। अब ये चीज़ें लक बेस्ड हैं या स्किल बेस्ड हैं, ये आप खुद समझ लें। जैसे कि मैंने ताले का एग्जाम्पल दिया आपको, आप कितने ही स्किलफुल क्यों ना हो, लेकिन चाबियां देखकर आपको पता नहीं चलेगा कि इस ताले की कौन सी चाबी है। आप 100 की 100 चाबियां ट्राई करोगे, उनमें पता चले कि ये 100 की 100 चाबियां भी इसमें फिट नहीं हो रही। और Dream 11 कहें, माई इलेवन कहें, वो सब कुछ इस ताले चाबी जैसा ही है। Dream 11 में 1 करोड़ से ज़्यादा ताले हैं और उन 1 करोड़ तालों को खोलने के लिए कम से कम 10 करोड़ चाबियों की ज़रूरत पड़ेगी। एंड आप खुद को कितना ही स्किलफुल मान लें, कितना ही नॉलेजेबल मान लें, लेकिन उन 1 करोड़ लोगों में कम से कम 1 लाख लोग तो आप ही की तरह होंगे ना स्किलफुल, वो आप ही की तरह टीम बनाएंगे। जिसको आपने कैप्टन बनाया वो भी उसी को कैप्टन बनाएंगे। तो आप समझ जाएं कि यहाँ पर स्किल ज़्यादा मैटर करता है या लक ज़्यादा मैटर करता है। जैसे कि एग्जाम्पल ऑलरेडी दे दिया मैंने आपको, सूर्या पिछले मैच में सेंचुरी, इस मैच में फ्लॉप। तो यहाँ स्किल मैटर करी या लक मैटर करा, आप खुद समझदार हैं। और मेरा जो मकसद या फिर उद्देश्य जो है ना इस वीडियो को बनाने के पीछे, वो ये है कि आजकल लोगों को सब कुछ इंस्टेंट चाहिए, खाना चाहिए 2 मिनट के अंदर, सक्सेस चाहिए 2 मिनट के अंदर। लोग दिन भर उस पर Instagram पर रील बनाते रहते हैं, टिकटॉक पर मुजरा करते रहते हैं, किस उम्मीद में करते हैं कि वो वायरल हो जाएंगे, वो इंस्टेंटली फेमस हो जाएंगे। लोगों को रातों रात सब चाहिए, हथेली पर आम चाहिए लोगों को। इस फिलोसफी या इस मेंटेलिटी का फायदा उठा रहा है Dream 11, जो कि लोगों को बोलता है कि आप एक गेम खेलो 49 रुपीज़ में आप जीत जाएंगे 2 करोड़। लोगों को लगता है कि भाई उनसे अच्छा क्रिकेट का नॉलेज किसको होगा। वैसे भी आप देखें, सचिन खेले, विराट खेले, धोनी खेले, हम लोग जब, अ, टीवी पर देखते हैं सब के सब एक्सपर्ट बन जाते हैं, अरे इसको ओवर क्यों दिया, अरे इसको क्यों लिया टीम में। हम सारे इंडियंस की इस मेंटेलिटी का और हम सारे इंडियंस की जो फिलोसफी कि रातों रात करोड़पति बन जाएंगे, उस मेंटेलिटी का फ़ायदा उठा रहा है Dream 11। वहां पर करोड़पति बनाने के नाम पर लोगों को एडिक्ट बनाया जा रहा है। दिन रात क्रिकेटर के थ्रू, सेलिब्रिटीज के थ्रू ऐड करवा करवा कर हमारे दिमाग में एक बात घुसेड़ दी है कि भाई सारे काम छोड़ दो, सिर्फ Dream 11 पर टीम बनाओ, और अगर आप टीम बना लेंगे तो आप रातों रात करोड़पति बन जाएंगे। और इस चक्कर में लोग करोड़पति तो नहीं बन पाते हैं, रोडपति जरूर बन जाते हैं। तो यहीं पर आप समझ जाइए कि कैसे ये Dream 11 नाम की लीगल स्कैम ने हम सब की जिंदगी का बंटाधार करके रख दिया है। वो यूथ जिन्हें कि अपने करियर, अपने पढ़ाई पर फोकस करना चाहिए, वो दिन भर Dream 11 पर टीम बनाते फिरते हैं। मतलब एक आदत, एक नशा टाइप का लगा दिया है। और अपने डिफेंस में Dream 11 वाले बोल देते कि इस खेल में आदत लग सकती है, आर्थिक जोखिम हो सकता है। अच्छा वाह वाह वाह, लोगों को लगता है कि यार 49 ही तो चलो लगा देते हैं, आज हार गए कल कवर कर लेंगे, अगर जीत गए तो अरे और जीत गए चलो डबल लगाते हैं। इस चक्कर में लोगों के पास जो खुद का पैसा बचा रहता है ना, वो भी उड़ जाता है। और Dream 11 तो भैया 5 उंगलियां घी में, सिर कढ़ाई में, तुम्हारा नुकसान हो रहा तो हो, Dream 11 का तो फायदा ही हो रहा ना भैया, क्योंकि अगर तुम हार गए तो तुम्हारा पैसा तो Dream 11 के पास गया, लेकिन अगर तुम जीत गए तो उसमें से भी वो टीडीएस के नाम पर थोड़ा बहुत पैसा या फिर कमीशन के नाम पर थोड़ा बहुत पैसा तो काट ही लेगा। और 1 करोड़ लोग खेल रहे हैं भाई साहब, 1 करोड़ लोग खेल रहे हैं, उसमें से जीतेगा कौन? वही जीतेगा जिसको ड्रीम इलेवन वाले जिताना चाहेंगे। बिल्कुल वैसे ही होता है जैसे बिग बॉस के टाइम पर मेकर्स जिसे जिताना चाहते हैं वो उसी को जिता देते हैं, पब्लिक को वोट की लाइन में खड़ा कर देते हैं। उसी तरह ये आमिर खान कहें या फिर ये रोहित शर्मा या फिर धोनी, विराट, ये सब अपनी अपनी फैंटेसी ऐप के प्रमोशन के लिए पब्लिक को भीड़ में खड़ा कर देते हैं, लाइन में खड़ा कर देते हैं और खुद ये सारे खिलाड़ी मोटा सा अमाउंट लेकर के पतली गली से निकल जाते हैं। मतलब पब्लिक को लूटने के लिए ड्रीम इलेवन ने क्रिकेटर्स को आगे खड़ा कर दिया है। तो कैसे क्रिकेटर्स, सेलिब्रिटीज, dream 11 फैंटेसी के FRAUD वाले पब्लिक को मिल करके लूट रहे हैं, ये चीज़ तो आपको समझ में आ ही जानी चाहिए। क्या है आपके रिएक्शंस और ऑब्जर्वेशंस ड्रीम इलेवन का जो एक लीगल स्कैम चल रहा है इसके बारे में comment करके अवश्य बताइएगा। आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा है या फिर आपके भी कई लोग एडिक्टेड हैं ड्रीम इलेवन के प्रति, तो उन तक ये वीडियो शेयर अवश्य कीजिएगा। आपने समय निकाला, वीडियो देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.